हेलो गाइस माइनेम ही सोहेल रदा यू और वाचिंग आई चैनल रदार एफिजरेशन इन यूट्यूब के बारे में बताया हूँ तो चलिए गाइस वीडियो को सुरू करते हैं लेकिन इससे पहरे मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अभी तक आपने मेरे यूट्यूब चैनल रदार एफिजरेशन सब्सक्राइब नहीं किया तो जाइए सब्सक्राइब करिए और बहर आइकल सब्सक्राइब से में डारी हूई और रफजरेशन 777 के नाम से मेरी आइडिया है गाइस जाइए उसे मुझे फॉल कोरें के मैसेज करिए मैं आपका रिप्राइब देनी की पूरी से पूरी कोरिश करेंगा तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं तो दोस्तों हम पैनासोन ग्लास प्लेट और राउंडिंग प्लेट जो इसमें लगी हुई है उसको इसमें पर्मानेंट रखना होगा ये माइक्रोवेव का एक पार्ट है जो भी सामान आपको गर्म करना है रिहीट करना है तो ग्लास वाली राउंडिंग प्लेट के सेंटर में आपको सामान को रख ये तीनों टाइमिंग हमारे डेली रूटीन से जो भी हमारा काम रहेगा खाना बनाने से लेके ग्रिल करने से लेके कन्वेक्शन के लिए सारा यही टाइमिंग में यूज होगा. अब यहां से 10 मिनट का टाइमिंग स्टार्ट करेंगे और यहां से स्टार्ट बटन को दबाएंगे और टाइमिंग रिवर्स ड्यूरेशन में जाएगा. टाइमिंग कम्प्लीट हो जाने में ओवन स्टॉप हो जाएगा. आप बटन से भी अपने ओवन को स्टॉप कर सकते है और आप टाइमिंग के बीच में भी दोर खोलते हैं तो यहां से भी आपका ओवन स्टॉप हो जाएगा दोर खोल के भी हम सामान को चेक कर सकते हैं, गर्म हुआ है या नहीं फिर आप दोर बंद करके आप फिर से स्टार्ट बटन को दबाएंगे तो टाइमिंग वही से स्टार्ट हो जाएगा और इस बटन को दो बार दबाएंगे तो टाइमिंग हमारा जीरो हो जाएगा अब आप जो भी सामान रखेंगे तो दस मिनट बहुत ज्यादा हो जाता है देली रूटीन में खाना बना हुआ है या आपको डाल गर्म करनी है या दूध गर्म करना है तो पांच मिनट का भी टाइमिंग सफिशेंट रहता है अब ये जो फर्स्ट टाइमिंग है वो 10 मिनट की है अब इस बटन को दबाते जाएंगे तो यह 10 से 10 में प्लस होता नौ मिनट तक इसकी टाइमिंग है और आपने जो टाइमिंग सेट किया है ये उस टाइमिंग में स्टार्ट हो जाएगा उसके बाद ये सबसे छोटा टाइमिंग है 10 सेकंड का 10 सेकंड आप जैसे प्रेज करेंगे वह 10 से 10 में प्लस होता जाएगा सेकंड में अगर आप हलका फुल का सामान या पापड रोस्ट करना है तो आप इस टाइमिंग यूज़ कर सकते हैं ध्यान दे आप तीनों प्रोग्राम यूज़ करेंगे तो आप गलास का बाउल या माइक्रो सेव का बाउल ही डालेंगे सामान डालने के बाद आप अपने ओवन को सीधा स्टार्ट कर दीजिए उसके बाद हम जो भी टाइमिंग डाल रहे थे ये आटो में सेट है उसके बाद हम फोल्डर के थू आएंगे माइक्रो पावर में लो मीडियम हाई दिया हुआ है माइक्रो पावर से गर्म करने की कैपसिटी को यहां से सेट कर सकते हैं तो आपने जो सेट किया है सेट करने के बाद आप टाइमिंग सेट करेंगे और स्टार्ट कर देंगे तो हीटिंग कैपसिटी जो है हाई में सेट रहेगी Micro Power में आप Glass का बाउल या Micro Save का बाउल यूज़ कर सकते हैं अगला बटन है Grill अगर हमको जो भी सामान रोस्ट करना है तो हम Grill बटन का यूज़ करेंगे अगर आप Non-Wage बना रहे हैं और चिकन के बड़े पीसेस है तो आप एक में सेट करेंगे अगर चिकन के छोटे पीसेस है तो इसको दो में सेट करेंगे पहले आपको Grill Mode सेलेक्ट करना है उसके बाद आप टाइमिंग डालेंगे और फिर आप स्टार्ट कर देंगे ध्यान दे की Grill यूज करने में आपको Rake यूज करना है और Glass Bowl यूज करना है अगला बटन है Convection Convection बटन का काम बेकिंग करना है जैसे कि आपको Cake बनाना है, बिसकुट बनाना है या फिर पिजजा बनाना है तो आप Convection बटन का यूज कर सकते हैं अगर आपको Cake बनाना है या बिसकुट बनाना है तो बनाने से पहले Microwave को Preheat करना होता है Convection में आप Degree Centigrade अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं लेकिन कभी आपको Preheat करना होगा खाली Microwave को तो आप यहां से Convection बटन को दबाएंगे यह 180 degree centigrade में सेट है उसके बाद आप Direct Start बटन को प्रेस करेंगे फिर ये Preheat के लिए स्टार्ट हो जाएगा ये तो Auto More था अगर आपको Preheat आपको टाइमिंग से करना है तो आप टाइमिंग भी डाल कर स्टार्ट कर सकते हैं अगला बटन है Combination Combination बटन अगर हमको Micro Power या Drill को जोड़ना है तब आप Combination यूज करेंगे Suppose आप ऐसा कोई सामान बना रहे है जो अंदर से पका हुआ रहे और बाहर से क्रिस्पी रहे तो उसके लिए जनरली यह यूज होता है Combination आप जब भी यूज करें तो Glass Bowl में यूज करें Combination सेलेक्ट करने के बाद आप यहां से टाइमिंग डालेंगे और स्टार्ट कर देंगे Combination में टोटल तीन मोर दिया है 1 Micro Power ग्रिल 2 Micro Power और ग्रिल हाई पावर में है 3 Micro Power और ग्रिल लो पावर में है यह लो मीडियम हाई में काम करता है उसके बाद आप तायमिन डालकर स्टार्ट कर दे उसके बाद अगला बटन है auto defrost auto defrost में आपके फ्रिज में वेज या non-way रखा हुआ है और उसमें बहुत सारा पानी है और पानी को सुखाना है तो उसके लिए यह बटन यूज होगा auto defrost में 1 में चिकन है दो में चिकन के बड़े पीसेस है, तीन में फिश है और चार में मटन है और पांच में वजिटबल और फ्रूट है आपको सेलेक्ट करने के बाद आपको बटन को अप डाउन करके इसका वेट सेलेक्ट करना है वेट सेलेक्ट करने के बाद आपको स्टार्ट कर देना है cook menu है, auto cook menu में आपको timing नहीं डालना है, आपको mode select करना है और express बटन को दबाना है, उसके बाद आप देखेंगे कि एक से एक लिखा हुआ है और एक number में reheat soup, उसके बाद soup को अंदर डालेंगे और start बटन को दबा देंगे, तो 50 second के timing में start हो जाएगा, उसके बाद अगर आपक से आप एक से दो कर सकते हैं, उसके बाद आप start करेंगे अगर soup या coffee है, दो cup है, आप इसको एक से दो करके start कर देंगे, उसके बाद आजाते हैं Indian menu में, यहाँ पर भी 7 number से start है आलू मतर, सामान mix करके अंदर डालना है और start करना है, उसके बाद 13 minute का time दिया हुआ है, और आपको 5 से 7 minute बाद आपको सामान को बाहर निकाल कर उसको मिलाना होगा, उसके बाद अगला बटन है rise menu, rise menu में यहाँ पर option दिया हुआ है, 19 में fish पुलाव है, और 20 में steam rice है, steam rice इसमें बहुत normal option है, steam rice के लिए up down button से 20 set करेंगे और जैसे ही start करेंगे तो 17 minute का timing वो automatic ले लेगा, और आपको rice ready करके दे देगा, यह सारा जो cook menu है यह auto cook menu है, इसमें timing नहीं डालना है, normally आपको code select करना है और start कर देना है, अब आप सफाई से related देखते हैं, इसमें यहाँ पर glass plate होती है, उस उसके बाद एक बाउल लेंगे, उसमें white vinegar कटे हुए नीबू के slice और पानी की quantity थोड़ा ज्यादा रखेंगे, उसके बाद बाउल को अंदर रखकर 20 minute का timing set करके start कर देंगे, उससे जो smoke निकलेगा उससे गंदी smell दूर हो जाएगी और cockroach भी दूर हो जाएंगे, फिर आप सारा surface साफ कर सकते हैं, उमीद है guys आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी समझ आ गई होगी, तो आप मेरे वीडियो को लाइक करें